हेलो दोस्तों, आज हमारे पास ये Bajaj का स्प्लेंडोरा Geyser, instant geyser है। ये ये रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। और अभी ये geyser और इसके दो और मॉडल हैं, एक है आपका आईवोरा और एक है फ्लोरा। तीनों geyser एक ही मॉडल के, एक ही डिज़ाइन के हैं, सिर्फ इनके नाम नाम बदल दिए हैं ऑफलाइन मार्केट और ऑनलाइन मार्केट के लिए, बाकी बॉडी दोनों की एक ही है। तो दोनों का स्ट्रक्चर अंदर से एक ही है। तो हमारे पास स्प्लेंडोरा है तो हम आपको ये दिखा रहे हैं। इस पर प्रॉब्लम एलिमेंट का है, मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ सीरीज़ से, ठीक है। इसमें बॉडी में करंट आ रही है और वो एलिमेंट का ही प्रॉब्लम है। अगर आपको geyser पे प्रॉब्लम कौन कौन सी आती है ये देखना है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और ऊपर आई बटन पे भी आपके पास नोटिफिकेशन आ रही होगी, तो आप उस पर भी चेक कर सकते हैं कि geyser पे मोस्टली किस प्रकार की प्रॉब्लम्स आती है। तो आइए हम इस geyser पे फोकस करते हैं। इसे हम सीरीज़ पे सबसे पहले आपको टेस्ट करके दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मैंने सप्लाई दे दी है, ये चालू है, ठीक है। ये मैंने इस पर लगाया, ये चालू हो गया। ये देखिए बॉडी पे करंट आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब इसका एलिमेंट फटा हुआ है या लीक है कहीं से, इसीलिए ये हो रहा है। तो इसका एलिमेंट हमें रिप्लेस करना पड़ेगा। और कभी भी geyser चालू करते हैं, आपने अगर रिपेयर कर लिया तो एक बात का हमेशा ध्यान रखेंगे, कभी भी geyser को डायरेक्ट मत लगाइएगा। अगर वो डायरेक्ट पाँच सेकेंड या दस सेकेंड भी चल गया तो एलिमेंट फिर से उसका शॉर्ट हो सकता है। तो कभी भी डायरेक्ट मत लगाइए, सीरीज़ में चेक करिए। तो आइए हम जल्दी से इसे ओपन करते हैं। और ओपन करने के लिए इसके स्क्रूज कहाँ पे रहते हैं मैं आपको बता देता हूँ। एक स्क्रूज का यहाँ पर है, आप देख सकते हैं, और इसके दो स्क्रूज इसके पीछे रहते हैं, एक ये और एक इस होल पे। तो आइए जल्दी से इसे हम ओपन करते हैं। तो आप देख सकते हैं खोल लिया मैंने। इसे आपको ऊपर करना है सिंपली। उसके बाद थोड़ा ध्यान रखेंगे, इसमें एलईडी लगी रहती है बॉडी पर, ये देखें। तो इसको सबसे पहले आप स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा लूज़ कर देंगे, पूरा खोलने की कोई ज़रूरत नहीं, हल्का सा लूज़ करेंगे, उसके बाद ये एलईडी बाहर आ जाएगी। तो हम इसे जल्दी से लूज़ करते हैं, ये बाहर आ गई है, ठीक है। उसके बाद हमें इसकी वायरिंग्स को डिस्कनेक्ट करना है। वायरिंग डिस्कनेक्ट करने के बाद एलिमेंट की वायरिंग भी हटाएंगे, उसके बाद इसको भी हम निकाल देंगे, मेन पावर कॉर्ड के नट को भी। आइए जल्दी से हम इसकी वायरिंग को डिस्कनेक्ट करके थर्मोस्टेट और कटआउट को बाहर करते हैं। तो ये मैंने कटआउट और थर्मोस्टेट की वायरिंग निकाल दी है, एलिमेंट की बची है। तो एलिमेंट की वायर अभी नहीं निकल रही है क्योंकि नीचे है, तो हमें ये रिंग निकालनी पड़ेगी एक। ये देखिए इसके स्क्रूज दोनों साइड लगे हैं, तो दोनों निकालने की ज़रूरत नहीं है, एक को निकाल दीजिए और एक को हल्का सा लूज़ कर दीजिए ताकि ये रिंग साइड हो जाए। तो हम इसे जल्दी से निकालते हैं।
तो आप देख सकते हैं पूरी वायरिंग मैंने हटा दी है और यहाँ से इनलॉट इनलेट का जो ये कॉक है ये भी मैंने निकाल लिया है। अगर ये कभी पाइप आपका जाम हो जाता है या आपको रिप्लेस करना है तो ये अलग से मिलता है, आप इसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए जल्दी से हम अभी इन स्क्रूज़ को खोलते हैं। ये आपके ग्यारह नंबर के टीप आने से आप इजीली खोल सकते हैं। तो आइए जल्दी से हम स्क्रूज़ को खोलें और एपरेटस प्लेट को बाहर निकालें। तो आप देख सकते हैं मैंने प्लेट निकाल ली है और ये एलिमेंट है इसका। अंदर थोड़ा सा पानी भी है तो हम इसे एक सेकेंड इसे हम फेंक देते हैं और थोड़ा जो डस्टिंग है वो भी फेंक देते हैं बाहर और एलिमेंट को खोलते हैं। तो पानी वानी मैंने फेंक दिया है इसका। अब एलिमेंट को हम खोलते हैं। तो एलिमेंट का आपको ये नट है दिख रहा है, इस नट को हमें निकालना है। तो इस नट को खोलने के लिए आठ नंबर का टीपाना यूज़ करेंगे आप, उसी से खुलता है। तो आइए जल्दी से हम इसे निकालते हैं। ये एलिमेंट मैंने निकाल लिया, देख सकते हैं फटा हुआ है यहाँ से, ठीक है। तो हम इसे करते हैं साइड और हमारे पास एक एलिमेंट है, ये Bajaj का ही है, ठीक है, और इसे हम लगाएंगे। ये ओके है, कस्टमर ने ही ये एलिमेंट दिया है हमें, ओरिजिनल एलिमेंट, तो हम इसे लगाते हैं। तो इसे लगाने के लिए इसका नट है हमारे पास आठ नंबर वाला, ये रहा, इसे ही हम लगाएंगे। और आइए जल्दी से इसे फिट करते हैं। और एलिमेंट लगाते समय ये ध्यान रखेंगे, ये इसका गैस्केट है, है ना, ये गैस्केट हमेशा आपको लगा के रखना है इस पर, ठीक है, क्योंकि अगर ये गैस्केट नहीं लगाएंगे तो आप कितनी भी मेहनत कर लीजिए पानी लीकेज होगा ही होगा। तो आपको ये गैस्केट श्योर करना है कि ये इसमें गैस्केट लगा है ब्लैक कलर का। तो हम इसे जल्दी से फिट करते हैं। ये एलिमेंट मैंने लगा दिया है। एलिमेंट लगाने के बाद ये आप कंफर्म करेंगे, ये जो थर्मोस्टेट और कटआउट का पॉइंट है, ये और ये वाला, ये एलिमेंट से कहीं से भी टच ना हो रहा हो। यहाँ पे गैप प्रॉपर है, यहाँ से भी गैप प्रॉपर है। ये टच होगा तो आपका बार बार geyser ट्रिप करेगा। तो ये सही है। अब इसे हम टंकी पे लगा के स्क्रूज जल्दी से टाइट करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये नट मैंने लगा दिए हैं। अब उसके बाद आपको बॉडी पे हॉरिजॉन्टल तरीके से फिट करने के पहले आपको इसकी वायरिंग करनी है, ताकि बाद में आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। तो हम इसकी वायरिंग करना चालू करते हैं और उससे पहले हम इसका कटआउट लगाते हैं। कटआउट लगाने का तरीका ऐसा है, इस साइड आपका कटआउट लगता है इस प्रकार से, और इस प्रकार से आपका थर्मोस्टेट लगेगा ऐसा, ठीक है। दोनों को अच्छे से दबा देंगे, पर अभी वायरिंग करनी है इसलिए मैं नहीं दबा रहा हूँ। तो आइए जल्दी से हम इसकी वायरिंग करते हैं। वायरिंग कैसे होती है geyser की आपको नहीं पता तो मैं ऊपर आइकॉन बटन पे आपको वीडियो का लिंक आ रहा होगा, आप उसे देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी मैं वीडियो की लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं कि वायरिंग कैसे होती है geyser की। तो आइए जल्दी से हम इसकी वायरिंग करें। तो आप देख सकते हैं ये वायरिंग मैंने पूरा कर दिया है, ठीक है। और इसे हम आगे कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। अर्थिंग मैंने बॉडी पर अटैच कर दी है और यहाँ पे इसका वायरिंग भी लगा दिया। अब जल्दी से हम इसे लगा के टाइट करते हैं और एलईडी की लाइट से इसे हम इसमें लगाते हैं। ध्यान रहे जो ये नीचे वाला है पावर है, ऊपर वाला हीट का साइन है, इसका मतलब ग्रीन लाइट ऊपर लगेगा और नीचे रेड लगेगा। तो आइए जल्दी से हम इसे फिट करके बॉडी को पैक करते हैं। तो ये मैंने इसका लाइट वाइट सब लगा दिया, आपको दिख रहा होगा। अब इसको बॉडी को फिट करते समय एक चीज़ ध्यान रखेंगे, यहाँ पर एक लॉक होता है, यहाँ पर एक लॉक है, तो एक लॉक पे मिला के पेचकस से सेकंड साइड से आप ऊपर कीजिएगा बॉडी को, तभी लगेगी। ज़बरदस्ती इसको लॉक मत करवाइएगा, बॉडी डैमेज हो सकती है लॉक से। तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। सबसे पहले आप नीचे बॉडी को प्रॉपरली लगाएंगे, इस प्रकार से ये नीचे लग गई। उसके बाद आपको यहाँ लॉक है, उसके बाद इसको ऐसा पुश करना है, ऐसा करके, तो ये आपकी बॉडी लॉक हो जाएगी। तो आइए जल्दी से हम इसे फिट करते हैं। ये हमारी बॉडी फिट हो चुकी है, ठीक है। ये देखिए, अब इसे हम यहाँ से एक स्क्रू टाइट करेंगे, पीछे जो बैक साइड थे वो दोनों स्क्रू टाइट करके इसको टेस्ट करके दिखाते हैं। तो दोस्तों हम इसको बॉडी को फिट कर चुके हैं। मल्टीमीटर को मैंने एक प्रॉप को इसमें लगा दिया थ्री पिन टॉप में। फिर उसके बाद मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी मोड पे डालते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं इसे, ये देखिए कितना आ रहा है, फिफ्टी सिक्स, थर्टी सिक्स। ये इसका प्रॉपर वैल्यू है एलिमेंट का। अगर आप एलिमेंट लगा रहे हैं तो आपको पता होगा इसकी रेंज ऑलमोस्ट फिफ्टी तक जाती है, डिपेंड्स ऑन एलिमेंट। कोई दो किलो वाट का है तो उसकी वैल्यू बढ़ सकती है, कम हो सकती है, तो वो ब्रांड वाइज होता है, ठीक है। बाकी अगर इसकी वैल्यू दो सौ आ रही है, तीन सौ आ रही है, तो इसका मतलब एलिमेंट आपका इशू है। अब इसका बॉडी करंट भी हम चेक कर लेते हैं, कोई करंट नहीं है, ठीक है। अब आपको हमें ख़राब वाला एलिमेंट को चेक करके दिखाता हूँ। ये इसका एलिमेंट ख़राब है, ये मैंने लगाया, ये लगा दिया मैंने, कितनी आ रही है? सात सौ, नौ सौ, हज़ार, बारह सौ। ये ख़राब है, इसकी बॉडी पे भी करंट आ रही है, ये एलिमेंट ख़राब है। तो I hope ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई हो instant geyser की एलिमेंट चेंज करने के बारे में। अगर आपके पास ऐसा कुछ इशू आ रहा है तो आप एलिमेंट चेंज कर दीजिए, करंट अगर आ रहा है तो वो आपका इशू सॉल्व हो जाएगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्लीज़ मेरे चैनल को आप जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank.